इस तरीके का हमें कोई भी खाली डब्बा ले लेना है। अगर इस तरीके का डब्बा आपके पास नहीं है तो इस तरीके से ढक्कन ले लीजिएगा, इस ये भी आप यूज कर सकते हैं। तो इसमें का मैंने छोटा साइज़ लिया है, आप चाहें तो बड़ा साइज़ भी यूज कर सकते हैं। और ये मैंने ले लिया है सलाई, तो ये सलाई मेरे पास फालतू पड़ी हुई थी जिससे हम स्वेटर बुनते हैं। तो अगर आपके पास पेचकस हो तो वो भी यूज कर सकते हैं। और मैंने इसे गर्म करके और इसमें इस तरीके से होल कर रही हूँ। तो देखिए इसी तरीके से होल करते हुए आराम से, बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है हमें। पूरे में इसको जैसे एक होता है ना, जैसे छन्नी होता है, उस तरीके से हमें होल कर लेना है। आज की रेसिपी मैं इसी से बनाने वाली हूँ और आप लोग देखेंगे कि मैं बहुत ही आसानी से बना के दिखाऊंगी। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। देखिए इस तरीके से सारे मैंने होल कर दिया है, इसे रख दूँगी मैं एक साइड। इधर मैंने एक बाउल ले लिया है और एक कप मैंने लिया है बेसन। तो आप इस बेसन को जो घर पे चना होता है भुना हुआ, उससे भी बना सकते हैं, मगर ये मैंने बेसन लिया है मार्केट का। और इसमें आधा कप मैंने डाला है पानी और इसे अच्छे से मिक्स करके घोल बनाना है, जिससे इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। तो देखिए इसे बना दे रही हूँ। और ये जान लीजिए रेसिपी बहुत ही आसान तरीके से बनेगी, इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा और आप लोग घर पे बैठे रेसिपी बना सकते हैं। इससे अच्छी बात आप लोग के लिए क्या हो सकती है। एक घोल देखिए एकदम रेडी है। तो अब चलेंगे हम गैस की तरफ। और गैस पे मैंने ऑयल पहले से ही रख दिया था गर्म होने के लिए, तो ये गर्म हो चुका है। मैंने ये डब्बा आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है और इसमें मैं बेसन डाल रही हूँ और इस तरीके से देखिए गिर रहा है। मगर इसकी जो मतलब ये बूंदी है ये गोल आनी चाहिए, मैं ये आप देख सकते हैं लंबे साइज में आ रही है। तो इसका मतलब है कि हमारा घोल परफेक्ट तैयार नहीं है। तो इसको हम क्या करेंगे कि छान के पहले निकाल लेंगे थोड़ा। अब तो मैं डाल ही दी हूँ, तो इसको मैं निकाल दूँगी। तो इसे दो से तीन मिनट मतलब रखना है और एकदम एक करारी बनेगी, ज़्यादा नहीं इसको तलना है क्योंकि कलर भी फिर चेंज हो जाता है ज़्यादा तलने से। तो ये अभी एकदम येलो येलो है, तो अगर आप इसे ज़्यादा तल देंगे तो कलर, तो इसमें मैंने थोड़ा देखिए पानी डाल दिया है और अच्छे से फिर से मिक्स कर दिया है। और अब मैं देखिए घोल में इस डब्बे में डाल ली हूँ और आप लोग देख सकते हैं ऊपर से मैं क्या कर रही हूँ, स्पून से जो है चम्मच से उसको मतलब इस तरीके से कर रही हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी छोटी-छोटी बूंदी आई हैं। अगर आपको बूंदी मतलब बड़ी साइज़ की बनानी है तो आप क्या करिएगा कि जो होल आपने उसमें किया है वो बड़ा साइज़ करिएगा। मुझे छोटी बूंदी की ज़रूरत थी तो इसीलिए मैं छोटी-छोटी बूंदी में इस तरीके से मतलब की हूँ, साइज़ छोटा। तो आप अपने मन मुताबिक जैसा भी आपको मतलब चाहिए, बड़ा साइज़ या छोटा साइज़, उस तरीके से गोल बनाइएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके से सारा निकाल लिया है और ये दो से तीन मिनट लगा और ये बहुत क्रिस्पी बना था, ऐसा नहीं था कि ये सॉफ्ट था। और देखिए बहुत ही आसानी से आप लोग खुद देख सकते हैं बन गया है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा, परफेक्ट बना है। तो इसको भी बस निकाल लेना है।
और आज की रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो देखिए बूंदी एकदम तैयार है। आपने देखा बिना इसमें सोडा डाले कितनी अच्छी बूंदी तैयार हुई है। और इसको मैं एक साइड रख दूँगी निकाल के। और इधर मैंने गैस पे फिर एक बर्तन चढ़ा दिया है जिसमें मैंने एक कप लिया है चीनी और एक कप ही डालना है इसमें पानी। और इसको जो हमें चाशनी नहीं तैयार करनी है, जैसे होता है ना हम चाशनी किसी चीज़ के लिए तैयार करते हैं तो इसमें चाशनी नहीं तैयार करनी है, बस इसको इतना करना है, मतलब चार से पाँच मिनट तक बस इसे बॉईल करना है। और इसमें मैंने देखिए डाल दिया है फूड कलर, क्योंकि इसमें कलर बहुत प्यारा आएगा कलर डालने से। और इसमें थोड़ी सी मैं डालूँगी इलायची, तो मैंने इलायची डाल दिया है कूट के, आप चाहे तो इसका पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए इसको मैंने जैसे कहा कि इसको तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस इसको एक घोल बना लेना है थोड़ा सा चिपचिपा। तो ये चिपचिपा घोल रेडी है। अब मैंने गैस कर दिया है ऑफ। अब मैं चलती हूँ बूंदी की तरफ। इधर देखिए बूंदी ठंडी हो गई है। आपको एक बात ध्यान रखनी है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि चाशनी भी गर्म हो बूंदी भी। तो बूंदी ठंडी है और चाशनी गर्म है, इस बात को आपको ख्याल रखें। या तो बूंदी गर्म होनी चाहिए या तो चाशनी। अगर आप दोनों गर्म डाल देंगे तो बूंदी ख़राब हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने बूंदी ठंडी कर दी थी, क्योंकि पहले ही मैंने बना लिया था और चाशनी बाद में बनाया, तो इसलिए मैंने गर्मा गर्म डाला। और डालने के बाद मैं इसे जो है कवर करके रख दूँगी। देखिए इतना ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और इसे मैंने देखिए बीस मिनट बाद जब मैं देखा मैंने तो इस तरीके से ये चाशनी जो है सोख चुका था और इतनी अच्छी बूंदी खिलखिलाती हुई तैयार हो गई थी। और सही बता रही हूँ, मतलब इसका जो टेस्ट ना बहुत अच्छा आ रहा था, इलायची का फ्लेवर आ रहा था। तो आज की रेसिपी मेरी कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye friend.